जी नमस्कार, सत श्री अकाल। आज हमारी नदियां कंप्लीट। अब हमारे पास बची है कौन सी? दक्षिणी अमेरिका की मुख्य नदियां। आई आई यानी दक्षिणी अमेरिका देख लीजिए, लगभग सो ये देखो पूरा। कौन सी? दक्षिणी अमेरिका की, दक्षिणी अमेरिका। बस छोटी छोटी बची है नदियां पूरी हुए, सिर्फ नोट्स बनाना है, थोड़ी मेन मेन चीजा थारे याद है जा। तो एंडीज की पर्वत श्रेणी है, एंडीज पर्वत श्रेणी से यह नदी निकलती है पेरू से। कहां? पेरू से। कौन सी? अमेजोन, अमेजोन नहीं, अमेज, अमेजन, अमेजोन को नहीं, अमेजन नदी। तो लिखो उद्गम एंडीज पर्वत के पेरू से। देखो एंडीज पर्वत के पेरू से। इस महाद्वीप का सबसे बड़ा देश है ब्राजील। ये जो नदी है वो ब्राजील से बहती है, मुख्य रूप से ब्राजील। फेमस नदी है अमेजोन नदी। विश्व में सबसे लंबा सर्प एनाकोंडा भी यहीं पाया जाता है। यहाँ बहुत सारी प्रजातियां हैं, यानी जलीय जीवों की इतनी प्रजातियां पाई जाती है इस नदी के अंदर। लगभग 2600 प्रकार की मछलियां हैं इसके अंदर। अमेजन नदी बहुत बड़ी नदी है, प्रवाह के अंदर अपवाह तंत्र सबसे बड़ा, विश्व की सबसे बड़ी, बड़ी तो सबसे बड़ी मतलब अपवाह जो बहुत सारी नदियां सागे ले गया है, जबकि लंबी दूसरी है ये, यानी लिखो अमेजोन नदी। अंतिम स्थान इधर अटलांटिक महासागर में गिरेगी, अटलांटिक महासागर इन आ जाएगी, अटलांटिक महासागर में आके गिरेगी। लिखो विश्व की सबसे बड़ी, नोट्स बनाता जाओ, विश्व की सबसे बड़ी वह दूसरी लंबी नदी, लंबी नदी। लंबाई है 6448, 6448 किलोमीटर, लंबाई तो चौखी है। इसमें सदाबहार वन भी पाए जाते हैं, जिन्हें कहा जाता है सेलवास। सेलवास। इस नदी के अंदर 2600 प्रकार की मछलियां। सबसे बड़ी सहायक है इसकी मडीरा, ये भी ध्यान रखना, इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी का नाम है मडीरा। अमेजोन नदी, अमेजोन याद आओ, अमेजन नदी एंडीज पर्वत से निकलती है, उद्गम पेरू के एंडीज पर्वत से, ब्राजील में बहती है, अटलांटिक महासागर में गिर जाती, विश्व की सबसे बड़ी लंबी दूसरी 6000, ये फिक्स नहीं है, 6400 तक हो सकता है कम बेसी कहे। सदाबहार वन पाई जाती है जिन्हें सेलवास कहा जाता है, मछलियां, और सबसे लंबी सहायक है इसकी मडीरा, मडीरा। चलो दूसरी आ जाओ, ऊपर वाली साइड से बहती है और उसका नाम है ओरिनिको नदी। दूसरी नदी दक्षिणी अमेरिका की ओरिनिको, ओरिनिको नदी, ओरिनिको नदी। इसका उद्गम होता है गयाना उच्च भूमि से, उच्च भूमि से। लिखो, अंतिम स्थान वही अटलांटिक महासागर में, अंतिम स्थान अटलांटिक महासागर में गिरती है। ये भी है तो ये छोटी छोटी, विशेष रूप से इतना ज्यादा तो कौन पूछेगा। ये कौन से देश के, ये वेनेजुएला जो देश है ना, उसकी प्रमुख नदी है वेनेजुएला। आपको पता है विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? एंजिल जलप्रपात। कहां है? वेनेजुएला के अंदर। ये ओरिनिको की सहायक सहायक नदी के ऊपर है जिसका नाम है कोरो, ये ध्यान रखना। मेन चीज आई, एंजिल जलप्रपात ओरिनिको की सहायक कोरो नदी के ऊपर है, ओरिनिको की सहायक कोरो नदी के ऊपर है, ओरिनिको की सहायक कोरो नदी के ऊपर है। याद रह जासी गे, रह जासी गे, ठीक है, बहुत अच्छी। दक्षिण अमेरिका की एक छोटी सी नदी अगर आप और याद रखो तो रख लेना, पराना नदी याद रखो तो, क्योंकि बहुत सा टाबरा तो आपकी जिंदगी में ही ए नदियां का नाम पहली बार सुना है। ये कहां से उद्गम होती है? ब्राजील से, क्योंकि विशेष रूप से समझाना रो कुछ है कौन टाबरो नोट्स बन जा आ ही अच्छी बात है बस। ये रियो डी ला प्लाट इसका अंतिम स्थान है। पराग्वे और ब्राजील की ये सीमा बनाती है, पराग्वे ब्राजील। अगला टॉपिक अपना झील है, झीलें लगता है। इगुआजो नाम का जलप्रपात है, जो बड़ा जलप्रपात है, विश्व का एक बड़ा जलप्रपात माना जाता है, इगुआजू, इगुआजो, इगुआजो इसी के ऊपर है जलप्रपात। बस नदी कंप्लीट हो जाएगी, एक दो और बची। ये नदी वैसे कोयला परिवहन के लिए फेमस है, सॉरी कोयला परिवहन के लिए नहीं है, राइन नदी है कोयला, सॉरी। चलो ठीक। अब यूरोप की एक दो नदियां बच गई, वो भी लिख लो साथ में, क्योंकि यूरोप की नदियां कुछ इंपॉर्टेंट है। पहली नदी जो है वो है राइन, राइन नदी लिखो। ये यूरोप की बड़ी महत्वपूर्ण नदी है, राइन नदी यूरोप की महत्वपूर्ण नदी, यूरोप की महत्वपूर्ण नदी, इंपॉर्टेंट नदी यूरोप की। उद्गम आल्प्स पर्वत से, उद्गम आल्प्स पर्वत, बहुत महत्वपूर्ण नदी है राइन नदी है। अंतिम स्थान उत्तरी सागर में, उत्तरी सागर।
उत्तरी सागर में गिरती है। ये नदी भ्रंश घाटी से गिरती है। भ्रंश घाटी जो पहाड़ियों को काट के बीच में एक लाइन सी दिख जाए, रिफ्ट वैली, यानी ये नदी जो है वो भ्रंश घाटी से बहती है। फेमस भ्रंश घाटी है ये, भ्रंश घाटी से बहती है राइन नदी। एक दो नगर भी है याद रखो तो रख लेना, कोलोना है, रॉटरडम है, ये राइन नदी के किनारे। ये यूरोप का सबसे व्यस्तम जलमार्ग जो है वो राइन नदी के अंदर ही है और कोयला परिवहन इसमें सबसे ज्यादा होता है, इसलिए इसे कोयला नदी या यूरोपीय बाजार की जीवन रेखा, बस याद इतना ही रखना, इस नदी को कोयला नदी भी कहा जाता है, कोयले को परिवहन ज्यादा है, या फिर यूरोप की, यूरोपियन व्यापार की जीवन रेखा, दूसरा उपनाम है यूरोपियन व्यापार की जीवन रेखा। वाह जी वाह टाबरो वाह, क्या बात है। राइन नदी बड़ी महत्वपूर्ण नदी है, राइन नदी बहुत महत्वपूर्ण नदी है। अगली है डेन्यूब। दोबारा बताऊं, राइन को इतना याद रख, कोयला नदी, कोयला परिवहन खातर फेमस है, व्यस्तम नदी है ये, ठीक है। अगला है डेन्यूब नदी। डेन्यूब नदी उद्गम यूरोप के ब्लैक फॉरेस्ट से, यूरोप के ब्लैक फॉरेस्ट, ठीक है। अंतिम स्थान काला सागर, काला सागर अंतिम स्थान है काला सागर। कई देशों से बहती है डेन्यूब नदी, ऑस्ट्रिया है, स्लोवाकिया है, हंगरी है, रोमानिया है। देश को दूसरी, ये दूसरी विश्व की बड़ी नदियों में शामिल है ये डेन्यूब नदी। और इसके किनारे वियना, बुडापेस्ट और सर्बिया किनारे, मैसेज आ गया, इसके किनारे है वियना, बुडापेस्ट और सर्बिया, वियना, बुडापेस्ट और सर्बिया, ये इसी नदी के किनारे है, डेन्यूब नदी के किनारे। ओ मैनू कहंदी पो कहंदी मैनू पा कहंदी, नाम सुने थारो पो, पो नदी है टावरो, जोरो हेलो मारो पो, पो एक नदी है पो, इसे इटली की गंगा कहा जाता है, बस इतनी याद रख ले और की नहीं याद रहे तो। इटली की सबसे लंबी नदी या इटली की गंगा पो, और इटली का जो प्राचीन शहर है वेनिस, वो इसी नदी के किनारे है, वेनिस शहर, इटली की गंगा पो, पो।
स्विट्जरलैंड का जर्मनी शहर रोन नदी के किनारे, ये भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। रोन नदी है जो भूमध्य सागर बाद में जाके गिरती है। फ्रांस का पेरिस जो है वो सीन नदी के किनारे, अलग से लिख लेना, कई बार सीधा सीधा पूछ ले क्या के सीन बना रखी है, सीन पेरिस फ्रांस, पेरिस सूरा सुंदरियों का शहर, तो बकवास ज्यादा है, सीन ही बनेगा, तो याद रख लियो सीन, सीन नदी के किनारे पेरिस। अब बची है ऑस्ट्रेलिया की एक फेमस नदी मरेडार, ओ जी थारो ऑस्ट्रेलिया है, ओ ले ओ है अठू यहाँ निकलेगी, यहाँ मुरे-डार्लिंग आ जाएगी पड़ जाएगी। यानी ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी मुरे-डार्लिंग, डार्लिंग तो है 2750 किलोमीटर लंबी डार्लिंग, जो उद्गम क्वींसलैंड से होता है। मरे है 1870 किलोमीटर लंबी, यानी डार्लिंग लंबी है, मरे छोटी है। मुरे-डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया की लगभग 3750 किलोमीटर लंबी है, टोटल 3750 किलोमीटर। मुरे-डार्लिंग अंतिम स्थान है अलेक्जेंड्रिया, यहां ऊपर खाड़ी है अलेक्जेंड्रिया, उसमें आके गिर जाती है। बस बस ऑस्ट्रेलिया की एक नदी है ग्रेट आर्टेसियन, थोड़ा सा ध्यान रखियो, ऑस्ट्रेलिया के लगभग सॉरी उत्तर पूर्व में बहती है। यह नदी जो है उत्सृत कुओं के लिए जानी जाती है। पाताल तोड़ कुओं का देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। यानी भूमि के नीचे पानी इतना ऊपर है कि पानी खुद ही ऊपर आना शुरू हो जाता है, वो निकलना शुरू हो जाता है। बहुत सी जगह ऐसा होता है जहां पर बाढ़ की समस्या होती है, वहां पानी खुद ही भूमि से निकलना शुरू, चार फुट खोदता है पानी आ जाएगा। वो थे उत्सृत कुएं, यानी कुआं पानी ऊपर आप ही बाहर फेंकना जाए, जिसे पाताल तोड़, पाताल तोड़ कुओं का देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। नदियां बच्चों पूरी हो गई है, नोट्स अच्छे बन गए, अब बार बार इनको पढ़ लेना। अब हम आगे का टॉपिक पढ़ेंगे झीलें। Thank you.